Hello friends, welcome back to my channel Afreen ka Jahan. तो फ्रेंड, ये मैंने चने की दाल को रात भर भिगो के और थोड़ा सा दूध डाल के इसे अच्छे से उबाल लिया है और ये बिल्कुल हमारा गल गया है। तो इसको हम इस तरीके से अब किसी रई की सहायता से फेंट लेंगे। तो ये हमारे पास कुछ ड्राई फ्रूट्स भी हैं, तो इसको हमने अच्छे से बारीक कट कर लिया है। ये मेरे पास गोला है और ये बादाम है और ये काजू है। तो इन सबको अच्छे से कट करने के बाद मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। इसमें अब हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा घी। तो ये हमने घी डाल दिया है। तो घी डालने के बाद अब घी थोड़ा सा मेल्ट होगा तो हम सारा ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो देखिए सारा ड्राई फ्रूट डाल दिया है। तो ड्राई फ्रूट डाल के बस हल्का सा इसको भूनना है, ज़रा सा ही, ज़्यादा नहीं भूनना है वरना ये जल जाएंगे। तो इसे हल्का सा हम बस सौटे कर लेंगे। तो ये हो गया है। इसके साथ ही हम सारे जो चने की दाल का ये ये जो मिक्सचर है ये सारा हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और ऐड करते हुए इसे अच्छे से चलाते हुए भूनते रहेंगे बीच बीच में, ताकि ये लग ना जाए। तो फ्रेंड, इसे हम इस तरीके से चलाते हुए इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और इसे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका तेल हमारा वो सॉरी इसका घी हमारा ऊपर ना आ जाए। तो फ्रेंड, इसे हम तब तक वो करते रहेंगे। तो ये हम इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे शुगर। तो हमारे पास आधी किलो चने की दाल है, तो हम इसमें ढाई सौ ग्राम शुगर ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। तो फ्रेंड, जब हम चने की दाल को उबालेंगे तो इसमें आधे किलो से कम दूध लगेगा हमारा उबालते हुए। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए देखिए इसका टेक्सचर ऐसा हो गया है और ये काफ़ी जो है आ, मतलब ये काफ़ी जो है हल्का हल्का गीला गीला सा लग रहा है। देखिए आपको भी लग रहा होगा। इसमें चीनी जो है वो अच्छे से घुल गई है और ये बहुत ही ज़्यादा इसमें से खुशबू आ रही है। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और बहुत ही ज़्यादा झटपट से बन जाता है। तो ये देखिए कितना ये मैंने इसमें पानी वानी कुछ ऐड नहीं किया है, लेकिन ये देखिए कितना मेल्ट हो गया है बिल्कुल। अब इसे हमें तब तक भूनना है जब तक ये सूख ना जाए। तो ये देखिए अब हमारा ये सूखने लगा है और ये कढ़ाई में हल्का हल्का चिपकने लगा है। तो इसका मतलब हमारा ये मिक्सचर ये हमारा जो है रेडी है वैसे। तो इसे हम थोड़ा सा और बस भून लेंगे और इसमें खुशबू जब तक आती रहे तब तक इसे अच्छे से भूनते रहेंगे जब तक इसमें से अच्छी खुशबू ना आ जाए। और ये देखिए ये इस तरीके से लगातार हमें चलाते हुए भूनना है एंड टाइम पे, क्योंकि वरना ये तली में चिपक जाएंगे तो इसमें से फिर अच्छी वाली खुशबू नहीं आएगी, वो जले जले हुए से आएगी स्मेल। तो अब हमने इसका फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब हम इसे थोड़ा सा हल्का सा ठंडा होने देते हैं और फिर फिर अब हम इसे एक ट्रे में निकाल देंगे। तो ये देखिए ये हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे एक ट्रे में निकाल के इसे रख देंगे। इसी के साथ ही हम ट्रे पे थोड़ा सा घी ग्रीस कर लेंगे, इससे ताकि चने की दाल चिपक ना जाए। तो ये देखिए, ये हमने सारे हलवे को इस पर ट्रांसफ़र कर दिया है और इसे अच्छे से दबाते हुए हाथों से इसे अच्छे से हमने वो कर लिया है, बिल्कुल सही करके जमा लिया है। और अब हम इसे नाइफ़ की सहायता से इसमें अच्छा सा एक शेप दे देंगे। तो ये हम अब इसे कट कर रहे हैं और इसे कट करके मैंने दो उस पर निकाला है। आप जितना बनाएं उतने उससे आप उस पर निकाल लीजिए ट्रे पे। और आप मोटा या पतला जैसा रखना चाहते हैं आप वैसा रखिए। मैंने नॉर्मल साइज़ का रखा है। तो अब मैं इसकी अच्छे से बर्फ़ी काट लूँगी। तो ये देखिए, मैं अब बर्फ़ी को कट कर रही हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, आप कभी ज़रूर ट्राई करिएगा। और हाँ फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपको अगर मेरी वीडियो में कोई सी भी recipe अच्छी लगे तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अब हम इसे फ्रीज़ में रख देंगे आधे घंटे के लिए। फिर उसके बाद हमारी बर्फ़ी सेट हो जाए। फिर हम इन सबको अलग करके एक डब्बे में रख देंगे। एक हफ्ते तक खा सकते हैं इसे फ्रेंड। Bye bye.